वास्तव में योग साधना जिससे हमारे संत, ऋषि, मुनि यह तो जुड़े ही, हमारे बहुत सी भारतीय भाषाओं के रचनाकार, कवि, वह भी, उन्होंने भी जब भक्ति और अध्यात्म की चिंता की, जब अपने दार्शनिक विचारों से उपकृत किया, मार्ग प्रशस्त किया, तो संकेत किया उन्होंने कि इड़ा, पिंगला, इन सबको साधने की क्रिया, कुंडलिनी को जागृत करने की प्रक्रिया, इन सब की चर्चा करते हुए, चाहे वो संत कबीर हों, गुरु नानक हों, सुंदरदास हों, दादू हों, पीपा हों, नामदेव हों, सहजोबाई हों या रज्जब अली हों, आदि आदि। योग कोई धर्म नहीं है। योग तो एक जीवन शैली है, जीवन की, जीवन को स्वस्थ बनाने की एक पद्धति है और इसी के माध्यम से आध्यात्मिक शक्ति का भी विकास होता है। यह सात्विक और उच्च स्तरीय संवेदनशीलता योग से मनुष्य में संवेदनाओं को की का संरक्षण भी होता है। हम जानते हैं कि संवेदना शून्य होते ही मनुष्य और सृष्टि ये बड़ी पाषाण सी बन जाती है। तो योग हमारी संवेदनाओं को भी जीवित करता है, संचरित करता है, उनमें एक सात्विक भाव का बोध पैदा करता है। योग में अनेक प्रकार के आसन होते हैं, व्यायाम होते हैं, नियमित अभ्यास होते हैं, जिनके माध्यम से हमें जीवन के समस्त तापों से मुक्ति मिलती है, उनसे बचने की के उपाय मिलते हैं, एक शक्ति का संचरण होता है। भौतिक, दैहिक, ऐहिक रोगों से बचने की एक प्रतिरोधी शक्ति प्रदान करने का काम योग साधना करती है। हमने विगत कुछ वर्षों में महामारी से, वो जो कोरोना रूपी महामारी जिसने पूरे विश्व को हिलाकर रख दिया, उसमें अनेक प्रकार की योग साधनाओं से पूरे भारतीय समाज ने अपनी प्राण रक्षा भी की, स्वास्थ्य रक्षा भी की। गले के बहुत से व्यायाम, कंठ के, श्वास के बहुत से व्यायाम, पेट के बहुत से व्यायाम किए, कमर के बहुत से व्यायाम किए, और यहाँ तक के आँखों के, नाक कान के बहुत से व्यायाम श्वास प्रक्रिया से जोड़कर हमें बताए गए, हमें सिखाए गए। हमने अपने विद्यार्थियों से, अपने बच्चों से उन सबको आत्मसात करने का आग्रह किया और न केवल आमने सामने बैठकर अपितु ऑनलाइन सिस्टम से भी, उस पद्धति से भी हमने टेलीविज़न से, रेडियो से, सोशल मीडिया से योग के प्रचार का काम किया और जिसने वास्तव में पूरे वैश्विक स्तर पर उपकार किया। श्वास क्रिया, इस शरीर का पूरा चक्र तो श्वास से ही जुड़ा हुआ है और इस श्वास क्रिया को संतुलित रखना, स्वस्थ रखना, जिससे पूरे शरीर को एक आनुपातिक शक्ति का संचरण होता है, अनुलोम विलोम से, भर्त्सिका से या अन्य प्रकार के इसी तरह के योग साधनों से, योग आश, योग आसनों से हम स्वच्छ वायु, स्वच्छ ऑक्सीजन लेने छोड़ने में कैसे समर्थ हो सकते हैं, इसकी शिक्षा, इसका ज्ञान भी हमें योग ने दिया। असाध्य रोगों से लड़ने की शक्ति भी हमें योग से प्राप्त होती है। कैंसर के क्षेत्र में भी मधुमेह, जिसको हम शुगर या डायबिटीज कहते हैं, उच्च रक्तचाप जिसको हम ब्लड प्रेशर के रूप में देखते हैं, हृदय रोग हो, किडनी रोग हो, लीवर की खराबी हो, गले और नाक की समस्याओं से मुक्ति का मार्ग हो, ये सब हम देख सकते हैं कि यह सब, इसका सबका उपाय, सबकी चिकित्सा, ये सब योग साधना के माध्यम से हमारे तक पहुँचती है। इसलिए योग मार्ग वस्तुतः स्वास्थ्य का मार्ग है। योग मार्ग एक अनुशासित जीवन जीने की राह प्रशस्त करने वाला है। इसलिए पूरी दुनिया इसके निष्कर्षों से, इसकी उपलब्धियों से उपकृत होते हुए इसके समक्ष नतमस्तक होती है, इसकी महत्ता को स्वीकार करती है।
प्राणायाम, जिसके अंतर्गत कई सारे योगों का उल्लेख किया जाता है, सात प्राणायामों की विशेष रूप से चर्चा की ही जाती है। कपाल भाती आदि योगों से, योग क्रियाओं से मन की भटकन को भी नियंत्रित किया जाता है। कहते ना, मन तो उड़ता पंछी है, वह उसको अनुशासन में, नियंत्रण में रखना वस्तुतः एक साधना का द्योतक है। इसलिए योग से हम सब के जीवन में जो भी योग साधना से जुड़ते हैं, योगासन का नियमित रूप से अनुपालन करते हैं, अभ्यास करते हैं, उन सब के जीवन में पूरे दिन भर एक उमंग, एक उत्साह, एक ऊर्जा का संचार बना रहता है। जिन्होंने योग आदि क्रिया से अपने को जोड़ा नहीं, यदि एक बार वो इस क्रिया से, इस प्रक्रिया से जुड़ जाते हैं तो किसी दिन योग न करने का एक अपराध बोध पूरे दिन भर मनोमस्तिष्क पर आच्छादित रहता है कि आज कुछ ऐसा है जो होना चाहिए था, जो नहीं हो सका। हमारी पाचन क्रिया को एकदम दुरुस्त बनाने का काम भी योग से ही किया जाता है। महत्वपूर्ण योगासनों में हम देखें सूर्य नमस्कार, जिसको आज पूरी दुनिया नतमस्तक होकर आत्मसात कर रही है, स्वीकार कर रही है। इस सूर्य नमस्कार को कुछ लोग धर्म से जोड़कर देखते हैं, जो कि बिल्कुल अनुचित है। सूर्य या चंद्रमा ये किसी जाति, किसी समुदाय, किसी धर्म से जुड़े हुए नहीं है। ये तो प्रकृति के अनुपम वरदान हैं। ये तो दो ऐसे दीपक हैं जो जो उस एक एक सर्वशक्तिमान ने प्रदीप्त किए, जो पूरी दुनिया को, पूरे विश्व को आलोकित करते हैं। उसमें किसी केरोसिन ऑयल की, किसी पेट्रोल डीजल की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये जो सूर्य और चंद्रमा आदि हैं, इस सूर्य और चंद्रमा जैसे दिव्य वरदान को यदि हम प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं, तो यह एक प्रकार से उपकृत मानना है उस शक्ति के प्रति जिसने हमें श्वास लेने के लिए वायु दी, जिसने हमें ऊर्जा लेने के लिए सूर्य से किरणें प्रदान की, शीतलता लेने के लिए चंद्रमा की चांदनी प्रदान की, तृप्ति लेने के लिए नदियाँ, झरने और वर्षा आदि प्रदान किया।
तो सूर्य नमस्कार जिसमें पूरे शरीर की एक तरह से अभ्यास के माध्यम से न जाने कितनी प्रकार की क्रियाएँ हैं जिनसे हम अंग प्रत्यंग को लचीला बना सकते हैं, सशक्त बना सकते हैं। शीर्षासन के माध्यम से, वज्रासन के माध्यम से हम अपनी पाचन क्रिया को, भोजन पच ना रहा हो, अति भोजन हो गया हो, उसके माध्यम से, रक्त संचार को शीर्षासन के माध्यम से, ताड़ासन, धनुरासन, भुजंगासन, त्रिकोणासन, न जाने कितने प्रकार के आसन हैं। उनको अनेक पुस्तकों में चित्रों के माध्यम से, और अब तो ऑनलाइन सोशल मीडिया पर प्रत्यक्ष रूप से बहुत सारी संस्थाओं के माध्यम से, भारतीय योग संस्थान हो या बाबा रामदेव की संस्था हो या और इस तरह की बहुत सारी समाज सेवी, स्वयंसेवी संस्थाएँ हैं जो लोकहित, जनहित, राष्ट्रहित और विश्वहित के लिए उस तरह के अभ्यासों से प्रत्यक्ष रूप से प्रस्तुत करते हुए अवगत कराती हैं, उनकी पद्धति से अवगत कराती हैं, उनके तरीकों, उनके उपायों से अवगत कराते हैं। यही कारण है कि विश्व में करोड़ों लोग आज इस स्वस्थ जीवन शैली के वरदान को आत्मसात कर रहे हैं, योग की प्रासंगिकता को समझ रहे हैं, उसकी असंदिग्धता को स्वीकार कर रहे हैं। मनुष्य का सबसे बड़ा रोग चिंता रोग है। चिंता चिता समान है, ऐसा कहा भी जाता है। योग ऐसी एक क्रिया है, ऐसी एक विद्या है, ऐसा एक अनुशासन है जो हमारी तमाम चिंताओं से हमें मुक्त करने का मार्ग प्रशस्त करता है, हमारे मनोबल को बढ़ाता है। मनोबल ही है जो मनुष्य को प्रतिरोधी शक्ति प्रदान करता है, जो मनुष्य को रोगों से, आपदाओं से, बाधाओं से, अवरोधों से लड़ने की ताकत देता है। हमारे वजन और मोटापे को कम करता है, पेट को स्वस्थ रखता है, कब्ज आदि में आराम दिलवाता है, खांसी, गले की खराश, इन सबसे मुक्ति दिलाता है। ऐसे अनेक आसन हैं। गले का, कंठ का आसन भी है, आंखों के आसन भी हैं। योग योग के माध्यम से हम आंखों को घुमाकर ऊपर नीचे दाएं बाएं करके, कमर के बहुत सारे, कमर दर्द जो है वो आज की जीवन शैली का एक हिस्सा बन गया है, या वाहन चालन से, लंबी लंबी दूरियां गाड़ियां चलाने से, या बहुत ज़्यादा ट्रैफ़िक से, बहुत ज़्यादा यातायात से, लंबी दूरियों से, गर्दन के दर्द को दूर करने के भी बहुत से व्यायाम योगासन के माध्यम से, आँखों की रोशनी बढ़ाने के उपाय, जीवन जीने के लिए उत्साह, उमंग और ऊर्जा का संचरण अर्जन कैसे हो इसके उपाय, ये सब शरीर में लोच कैसे पैदा की जाए, अकड़न दूर कैसे की की जाए देह की, ये सब कुछ संपूर्ण सृष्टि के लिए इस तरह की वरदे जो भेंट है, उपहार हैं, वो प्राकृतिक वरदान की तरह योग के माध्यम से हम सबके जीवन से जुड़ते हैं। आज तो स्तुत्य और प्रशंसनीय यह भी है कि भारत सरकार ने आयुष मंत्रालय के माध्यम से भी इसी योग क्रिया को प्रोत्साहित करने के अनेक उपाय किए हैं। हर तरह की संभव प्रयत्न किए जा रहे हैं। आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति और योग पद्धति पर आधारित जीवन शैली, आयुष मंत्रालय इन दोनों को प्रोत्साहित करते हुए हमें प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति के निकट ले जा रहा है। स्वामी विवेकानंद भी पूरी दुनिया को योग शक्ति से बरसों पहले अवगत करा चुके थे। महर्षि विवेका, विवेकानंद की बात हो, महर्षि अरविंद की बात हो, या स्वामी महर्षि परमानंद जी की बात हो, अनेक ऐसे ऋषि मुनि, शिक्षक, गुरु, इन सबको अगर हम स्मरण करें, इन सब के अवदान को यदि हम याद करें, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का जो लोगो, जिसको हम प्रतीक चिन्ह कहते हैं, वह एक सकारात्मक संदेश का संचार करने वाला लोगो बन गया है। वह शांति और सद्भाव का हिमायती बनकर पूरी दुनिया के सामने उपस्थित हुआ है। तमाम बीमारियों से, रोगों से, महामारियों से लड़ने, उन पर विजय प्राप्त करने की प्रतिरोधी शक्ति का एक सशक्त स्रोत योग बन गया और उसने पूरे विश्व को जीने की राह दिखाई है। जीवन अब बोझ ना लगे, बल्कि जीने की एक उत्कट इच्छा मन में पैदा हो और जीवन के तमाम चुनौतियों, अवरोधों से लड़ने की शक्ति का संचरण हो। यह हम सभी ने देखा और माना कि पिछले तमाम महामारियों के समय में, दौर में योग ने हम सबको कैसे शक्ति प्रदान की। योग का ही प्रताप है कि अब सभी विश्व नागरिक जाति, धर्म, लिंग, क्षेत्र, भाषा आदि, देश आदि की सीमाओं से ऊपर उठकर इन सारे भेदभावों को भुलाकर सर्वजन हिताय कार्य करने का धर्म निभा रहे हैं।
ऐसा नहीं है कि यह कोई एक विद्या किसी एक देश की, किसी एक जाति की, किसी एक धर्म की है। अगर उससे मानवता का हित होता है, मानव मात्र का सार्वभौमिकता के साथ जुड़कर अगर कल्याण होता है तो उसका स्वागत पूरी दुनिया में होता है। यही कारण है कि आज भारत में, भारत से बाहर दुनिया के अनेक स्कूलों में, कॉलेजों में, विश्वविद्यालयों में और अब तो होटलों में, अस्पतालों में भी योग शिक्षण प्रशिक्षण के अनेक कारगर उपाय और कार्य कार्य योजनाएं ये सब किए जा रहे हैं। नित्य प्रति बड़े बड़े अस्पतालों में रोगियों को योग शिक्षा के माध्यम से ठीक करने की पद्धति को प्रोत्साहित किया जा रहा है। और जो जिनको हम पांच तारा, पंच सितारा होटल, सात सितारा होटल कहते हैं, उनमें भी प्रातःकालीन योग शिविर लगते हैं। विश्वविद्यालयों और स्कूलों और कॉलेजों में भी अब यह एक नित्य जीवन शैली का हिस्सा बनता जा रहा है। शैक्षिक पुस्तकों में, संदर्भ पुस्तक, पुस्तकों में अब हम योग को एक महत्वपूर्ण अनुशासन, एक डिसिप्लिन के रूप में स्वीकार कर रहे हैं। स्वामी रामदेव ने भी पतंजलि पीठ के माध्यम से योगासनों को घर घर पहुंचाया। एक ओपन यूनिवर्सिटी की तरह पतंजलि पीठ ने टेलीविजन के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, कंप्यूटर इंटरनेट के माध्यम से संस्था और संस्थानों में, घरों में युद्ध स्तर पर योग विद्या को लोकप्रिय बनाया। एक बड़ा अवदान, एक बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका इस प्रकार की संस्थाओं की रही है। ऐसे योग प्रचारकों को, योग शिक्षकों को, प्रशिक्षकों को अनेक बड़ी बड़ी कंपनियों ने बड़े बड़े राज्यों ने योग एम्बेसडर, ब्रांड एम्बेसडर, जैसे योग गुरु बाबा रामदेव को हम देखें, और इससे पहले भी अनेक योग गुरु हम देख सकते हैं जिन्होंने समय समय पर योग साधना की महत्ता को रेखांकित किया। बहुत से राज्यों में, स्कूलों में योग शिक्षक प्रशिक्षक भी एक एक टीचर के, एक शिक्षक के रूप में नियुक्त किए गए। योग क्रियाओं और आसनों ने ही आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति को कारगर और प्रचार प्रसार की दृष्टि से लोकप्रिय बनाने का महत्वपूर्ण काम किया, क्योंकि योग में और आयुर्वेद में एक अटूट रिश्ता, एक अभिन्न संबंध, एक चोली दामन का रिश्ता तो बन ही गया।
इसलिए योग कोई धर्म नहीं है, कोई संप्रदाय नहीं है। यह एक विज्ञान है, यह एक जीवन शैली है, यह एक जीवन की कला है। और निश्चित रूप से एक शिल्प की तरह हम अपने शरीर के शिल्पी बन जाते हैं। युवा शक्ति का उत्साह और ऊर्जा, इसको संरक्षण कैसे मिले, इसको बचाया कैसे जाए, इसकी वृद्धि कैसे हो, उत्साह और ऊर्जा की, इसको योग के माध्यम से संचरित किया गया। कह सकते हैं कि योग व्यक्ति के शरीर, मन, भावना तीनों पर सकारात्मक कार्य करते हुए एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है, एक निराशा, एक हताशा इसको दूर करता है। एक नेगेटिविटी, नकारात्मकता को जीवन से, जीवन शैली से, मनोमस्तिष्क से निकालने में रचनात्मक भूमिका निभाता है। व्यापक तौर पर, व्यापक दृष्टि से हम देखें, भारतीय सभ्यता संस्कृति में, जीवन शैली में, पुरा ग्रंथों में, पुरा आख्यानों में योग को चार वर्गों में विभक्त किया भी गया। कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, क्रिया योग। कर्म योग में हम शरीर का रचनात्मक प्रयोग अनुप्रयोग करते हैं। ज्ञान योग में हम मन का प्रयोग अनुप्रयोग करते हैं। भक्ति योग में हम भावना का प्रयोग अनुप्रयोग करते हैं और क्रिया योग में हम ऊर्जा का प्रयोग अनुप्रयोग करते हैं। प्रत्येक मनुष्य में, प्रत्येक मानव में इन चारों योग कारकों का अद्वितीय संयोग रहता है, स्थायी भाव है, उसे जागृत करने की अपेक्षा आवश्यकता रहती है। वस्तुतः समर्थ गुरु ही योग साधक को उसकी आवश्यकता के अनुसार आधारभूत योग सिद्धांतों का सही सही संयोजन करना सिखाता है। योग की समस्त प्राचीन व्याख्याओं में सबसे अधिक बल इसी विषय पर रहा है कि समर्थ गुरु के मार्गदर्शन में ही अभ्यास करना अति आवश्यक एवं कारगर होता है। कबीर ने कहा, गुरु कुमार सिस कुंभ है, गड़गड़ काले खोट, अंदर हाथ समार दे, बाहर मारे चोट। तो संतों ने जो Hindi के की संत काव्य परंपरा है, पंजाबी की या भारतीय भाषाओं के सब जगह हम अलग अलग राज्यों में अलग अलग भाषाओं में संत काव्य परंपरा को देख सकते हैं। सभी ने पर्यावरण को लेकर, आयुर्वेदिक जीवन पद्धति को लेकर, योग साधना को लेकर, स्वस्थ शरीर को लेकर हमें समय समय पर जागृत जागृत किया, हमारा मार्ग प्रशस्त किया।
योग विभिन्न संप्रदायों, परंपराओं परंपराओं, दर्शनों, धर्मों और गुरु शिष्य परंपराओं के कारण भिन्न भिन्न पाठशालाओं में संप्रदायों के रूप में प्रवृत्त हुआ। हमने ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग, पातंजल योग, कुंडलिनी योग, हठ योग, ध्यान योग, मंत्र योग, लय योग, राज योग, जैन योग, बौद्ध योग, इन सब के विषय में हम देखें कि भारतीय ज्ञान परंपरा के अनेक ग्रंथ इसकी व्याख्या कर रहे हैं। कह सकते हैं कि योग की जो प्रामाणिक पुस्तक है शिव संहिता तथा गोरक्ष शतक, इनमें चार प्रकार के योगों की महत्ता को बार बार रेखांकित किया गया, मंत्र योग, हठ योग, लय योग और राजयोग। मंत्र योग का संबंध मन से है और कहा गया कि जो मनन चिंतन करता है वही मन है। मन की चंचलता का निरोध मंत्र द्वारा ही करना यही मंत्र योग है। हठ से अभिप्राय विशिष्ट आग्रह से किसी कार्य को करना है। हठ प्रदीपिका के अनुसार ह का अर्थ सूर्य है और ठ का अर्थ चंद्रमा, अतः सूर्य और चंद्र की समान स्थिति या अवस्था ही हठ योग है। चित्त की निरुद्ध अवस्था लय योग कहलाती है। साधक के चित्त में उठते बैठते जागते सोते खाते पीते हर समय ब्रह्म का ध्यान रहे तो यही लय योग कहलाता है। राजयोग समस्त योगों का राजा है। हर योग की क्रिया कम ज्यादा इसमें समाहित रहती है। यह भी चित्त वृत्तियों का निरोध करता है। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की महत्ता पर जब हम बात करें तो 21 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के उनहत्तरवें सत्र को संबोधित करते हुए भारत के माननीय एवं यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने विश्व समुदाय से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने का आह्वान किया था। 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासंघ के एक सौ तिरानवे सदस्यों ने रिकॉर्ड 177 सह समर्थक देशों सहित 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस या योग विश्व दिवस मनाने का संकल्प सर्वसम्मति से पारित किया, अनुमोदित किया। अपने संकल्प में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यह स्वीकार किया कि योग स्वास्थ्य और कल्याण के लिए पूर्णतावादी दृष्टिकोण प्रदान करता है। इसलिए हम पूरी दुनिया से आह्वान करते हैं कि 21 जून को प्रतिवर्ष व्यापक स्तर पर विराट रूप में योग दिवस मनाया जाए। मित्रों, वास्तव में यह एक विलक्षण प्राकृतिक वरदान उपलब्धि है। इसलिए हम सबको योग को नतमस्तक होकर आत्मसात करना चाहिए।
और योग के माध्यम से अपनी जीवन शैली को स्वस्थ बनाने का हर प्रयास सकारात्मकता के साथ करना चाहिए। विषय को अभी यहीं विराम देते हैं, पुनः आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।